नमस्कार, मैं योगेश शर्मा। राजधानी दिल्ली से एक बार फिर इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है, जहां पूर्वी दिल्ली के Mayur Vihar इलाके में पड़ोस में रहने वाले शख्स ने छह साल की मासूम बच्ची के साथ दुष्कर्म किया है, जिसके चलते बच्ची की हालत गंभीर बताई जा रही है, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां अब इलाज चल रहा है। पीड़ित परिवार का आरोप है कि कई घंटे बीत जाने के बाद भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। वहीं खबर ये आ रही है कि इस मामले में आरोपी को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है, जहां आरोपी का नाम सर मुगन बताया जा रहा है। आरोपी अपने मामा के साथ रहता है और उनकी जूस की दुकान पर भी काम करता है। बता दें कि दिल्ली में इसी महीने में ये दूसरा मामला है जब किसी नाबालिग के साथ दुष्कर्म हुआ है। दिल्ली में बढ़ रहे दुष्कर्म के मामले ने चिंता बढ़ा दी है। बता दें कि इससे पहले दिल्ली कैंट थाना इलाके के पुरानी नांगल में नौ साल के बच्चे के साथ पुजारी पर दुष्कर्म के आरोप लगे थे और उसकी हत्या कर उसके शव को जलाने की कोशिश की थी। इस मामले में दिल्ली के साकेत कोर्ट ने उस पुजारी को उम्र कैद की सजा सुनाई है। पुजारी पर मंदिर में दो नाबालिग लड़कियों से दुष्कर्म करने का आरोप था। आरोप के साबित होने के बाद ये सजा सुनाई गई थी। इसके साथ ही साठ हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। साकेत कोर्ट के अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश विजेता सिंह रावत ने इस जघन्य अपराध के लिए क्षेत्र से विश्व बंधु को सश्रम कैद की सजा सुनाई थी। इस दौरान उन्होंने कहा कि मुजरिम ने मंदिर के पवित्र परिसर के भीतर अपराध किया है, अगर इसे मुक्त कर दिया गया तो अदालत भी अपने कर्तव्य में विफल मानी जाएगी। साथ ही ये पीड़ित बच्चों को नीचा दिखाने के समान होगा। इस मामले में शुरुआत में पुलिस ने लापरवाही से मौत, सबूत मिटाने और परिजनों को बिना बताए शव का अंतिम संस्कार करने जैसे मामलों में मुकदमा दर्ज किया था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देखते रहें हिंद भारत।
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए हमारा channel Hind Bharat. Like, share and subscribe करना ना भूलें।